ओके गाई सो कैसे हैं आप सब सो दोस्तों उमीद गरता हूँ आप सब खेरी से होंगे ठीक होंगे आज हम रेल्मी नार्जो 60 प्रो के बार में बात करने वाले हैं जो आज 12 बजे लाँच किया गया है तो आज की वीडियो को आखर तक देखते रहेगा आज हम इस फोन की 16GP तो आपको RAM देखनी को मिलेगी लेकिन 12 GP विर्च्वर रैम भी देखने को मिलेगी 24GP RAM बन जाती है जो वरिան होका 12GP वाला यह होगा लेकिन एक्स्ट्राइब आप इसք 12GP रैम और भी बड़ा आप होग horr में रेल्मी नार्जो 60 प्रो के अंदर यह बहुत ही आपका फास फीचर दिया है उन लोगों के लिए जो अपना गीमनी के लिए स्माटफोन यूज़ करते हैं और इसके साथ दोस्तों वन टीबी तक मेमरी स्टोरीज आपको देखने को मिलेगी बहुत ऐसे डिवाइस देखे होगी दोस्तों आपको 512 जीपी तक आपको देखने को मिली है परसनली तोर पे दोस्तों ये फीचर मुझे रियलमी के तरफ से बहुत खास लगा है और बहुत अच्छा लगा है खाया दूसरे फीचर भी आपको बिलकुल इसी तरह के देखने को मिलेगे और साथ साथ दोस्तों इस फून के अंदर आपको प्राइस भी इतनी को बिल जाता है अच्छा चलिए इस चीज के वारे में हम बात कर लेते हैं कि यह फून आपको जिस स्क्रीन का साइज हो गया पैनल हो गया रीफरेश रेट हो गया यहां से अगर देखा जाए तो एक अच्छी वैल्यू देने की कोईशिश कर रहा है हलागे बहुत ऐसा स्मार्टफून होते हैं जिसके अंदर स्क्रीन का साइज इतना नहीं होता है लेकिन इस चीज को पर तीनों पॉइंट्स जो देखने को बिले वो काफी खास देखने को बिले है इस चीज से मैं भी वड़ा सक्तवाई हो कि यार यह ती उसके लिए स्क्रीन का साइज बड़ा होना बहुत जरूरी होता है खेर बात करते हैं आप स्मार्टफून की परफॉर्मस वाइस के वाले से इस फोन की परफॉर्मस के लाए रहे है सीडिस से लेकर लाए रहे है क्यों कि इस फोन के अंदर आपको जो ऑप्रेटिंग जितना architecture काम होता है उतनी ही परफॉर्मस इन्हें handsome होती है और साथ-साथ अगर बात की जाए दोस्तों इस फोन के अगर देखा जो आपको Qualcomm Snapdragon 695 के chipset देखने को मिलता है उसी तरह से match करेगा और उसी तरह की आपको gaming देखने को मिलेगी जिस तरह PUBG Free Fire इस तरह की games को हम इसके जाली आपको देखने को मिल जाती है और साथ में अगर बात करें इस फोन के variant के वाले से तो यहाँ अगर 12GP वाला variant होगा 12GP आपको virtual RAM देखने को मिलेगी जो कि आप अलग से बढ़ा सकते हैं उसके आपको extra पैसे भी नहीं देने है वो आपको 12GP RAM free में देखने को मिलेग और 12GP वाला आपको variant देखने को मिलेगा और 1TB तक आपको storage options देखने को मिलता है अचा अब यहाँ पर बात करता हूँ कि इस phone के अंदर camera wise क्या होने वाला है बहुत लोगों का doubt होगा कि यह camera का result भी इसके अंदर इतना खास नहीं देखने को मिलेगा लेकिन हम कह सकते हैं क इसके back set पर जो आपको main sensor दिया गया है वो पूरे 100 का दिया गया है लेकिन यहाँ पर 108 megapixel का होता तो मैं कह सकता था कि इसके अंदर एक अच्छी value भी होगी लेकिन 100 megapixel 8 megapixel कम किया गया है तो यहाँ से फिर भी एक अच्छा खासा हमारा खुजारा होगा और 100 megapixel के अंदर भी आपको एक अच्छी quality का अच्छा result एक अच्छी video recording भी देखने को मिलती है लेकिन अगर बात करें दोस्तों इस phone की selfie के अवाले से जो कि आपको 16 megapixel की selfie देखने को मिलती है अब मैं बात करता हूँ main point की मैंने launch rate की तो बात करती क्योंकि आज today आज मतलब 12 बज़ इसको launch किया इस phone के अंदर आपको जो price देखने को मिली है वो यह है कि यह phone 25,000 के around देखने को मिली रहा है मतलब 25,000 से नीचे देखने को मिलेगा जो कि हम कह सकते हैं कि इतने features देने के वावजूद भी हमें price अच्छी ही देखने को मिली है लेकिन 22 के around यह phone जाए वो launch हो जाएगा और सा साथ दोस्तों इस phone के अंदर में एक चीज़ और भी बताना चाहूंगा जो realme narzo 60 है इस phone की price आपको ठारा हजार देखने को मिलेगी इससे आपको कम मतलब features देखने को मिलेंगे realme narzo 63 के अंदर लेकिन pro के अंदर आपको बहुत अच्छे और खास देखने को मिलें और इसके जिसके अंदर value भी हो एक अच्छा result quality gaming सब कुछ मैं आपको उस वीडियो के अंदर बताऊंगा अगर आप इस channel को subscribe कर लेते हो और साथ में bell icon को press कर लेते हो तो आपको उस वीडियो की notification भी मिल जाएगी उसके बाद आप उस वीडियो को देख सकते हो अचा अब यहाँ पर बात करते हैं भाई जाने इस phone की battery के वाले से जो के 5000 mh की battery के साथ ये phone आ रहा है और साथ में 67 wad fast charging का आपको दे रहा है अब इसके अंदर हम कहेंगे कि हमें एक अच्छी fast charging के साथ साथ दोस्तों जो हमें battery दी गी है ये भी काफी हद तक बेतर देखन को मिलें ये नहीं कि कोई ज्यादा हाई देखने को मिले गया या कोई हमें एक अच्छी मतलब एक कम देखने को मिले गया तो ये एक normal smartphone के अंदर आ जाता है जिसके अंदर एक अच्छे features ही लगाए गये हैं जिसके अंदर आपको एक कम value देने वाले features नहीं देखने को मिले ह टोटली दोस्तो हम यह नहीं कह सके किया हमें यह चीज इंप्रोव होती लेकिन हाँ मैं यह कह सकता हूँ कि इसके अंदर थोड़ सा चिपसट इंप्रोव होता तो काफी बेतरी इन चीज रहनी थी खैर जो भी किया Realme ने Realme Narzo 60 Pro के अंदर किया और एक अच्छा कुछ किया जो ही किया और मैं उमीद करूँगा कि यह फून आपको अच्छा पसंद आया होगा क्योंकि इस फून का जो डिजाइन है जो इसकी लुक देखने को मिले जो फीचर्स देखने को मिले वो काफी कमाल के होंगे और मुझे कमेंट सेक्षन के अंदर बताइए कि का आज इस फून का आप भाई कर रहे हो यह नहीं कर रहे हो और वीडियो बसान देए तो इस वीडियो को एक बार लाइट शुरू कर देना तो चलिए गाइस यार मिलते हैं से नक्स वीडियो में नेक्स टोबिक साथ